हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel AK updates. दोस्तों, इसी चैनल पर हमने पिछली वीडियो के माध्यम से आपको यह बताया था कि हरियाणा में पॉलिटेक्निकल के रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुके हैं और उस वीडियो में हमने हरियाणा पॉलिटेक्निकल रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड सभी जानकारी दी थी कि किस साइट पर आपको जाकर अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके लिए आपको क्या फ़ीस रहेगी, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट की ज़रूरत रहेगी और आप वहाँ उसका प्रोस्पेक्टस कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और उसका रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या लास्ट डेट रहेगी, कितनी फ़ीस रहेगी, यह सभी जानकारी हमने उस वीडियो में दी है। अगर आपने अभी तक वह वीडियो नहीं देखी तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके भी आप वह वीडियो देख सकते हैं और इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां पर जाकर भी उस वीडियो को देख सकते हैं। उस वीडियो में हमने स्टूडेंट से यह कहा था कि अगर आप इसका रजिस्ट्रेशन का वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बताएं, जो कि हमारे पास कुछ कमेंट्स आए हैं कि इसके रजिस्ट्रेशन की वीडियो जल्द से जल्द बना दीजिए। दोस्तों, मैंने यूट्यूब पर बहुत से रजिस्ट्रेशन की वीडियो देखी है, लेकिन उन सभी में डिप्लोमा इंजीनियर का रजिस्ट्रेशन बताया गया है, डी फार्मा का रजिस्ट्रेशन किसी भी वीडियो में नहीं दिखाया गया है। और आज की इस वीडियो में हम डी फार्मा का रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है स्टेप टू स्टेप बताएंगे कि आपको रजिस्ट्रेशन से लेकर प्रिंट तक कैसे अप्लाई किया जाता है। वीडियो को लास्ट तक देखना। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, इतना ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी ऑन रखना। हमारे इस चैनल पर हरियाणा में हरियाणा से जुड़ी सभी अपडेट्स और साथ ही साथ कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी व यूनिवर्सिटी एग्जाम को लेकर जो भी अपडेट रहती है वह दी जाती है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर अपने दोस्तों व फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपने गूगल पर आकर ऑनलाइन टेस्ट HRY लिखकर सर्च करना होगा। चलिए मैं यहाँ पर ऑनलाइन टेस्ट HRY लिखकर सर्च कर लेता हूँ और उसके बाद जो वेबसाइट खुलेगी हमने ऑनलाइन टेस्ट HRY की पहले वाले लिंक पर जाकर इसको ओपन करना है। इसके ओपन आते ही आपको कुछ ऐसा पैटर्न देखने को मिलेगा और साइड में आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके यहाँ पर क्लिक here to apply का ऑप्शन देखने को मिलेगा और नीचे एप्लीकेशन नंबर पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले हमने इस पर क्लिक here to apply पर बटन पर क्लिक करके अप्लाई करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन देखने को मिलेगी। आप इन इंस्ट्रक्शन को पढ़ भी सकते हो और पढ़ने के बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करके yes I have read all instruction पर टिक करके I agree पर बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यह पूछेगा आपसे कि एप्लीकेशन फॉर्म, इसके लिए जो है स्टेप पाँच रखे गए हैं। पहले स्टेप होगा कि सिलेक्ट कोर्स, आपको किस चीज़ का कोर्स का रजिस्ट्रेशन करना है। डिप्लोमा इंजीनियर के लिए डिप्लोमा इंजीनियर के बटन पर क्लिक करना होगा, डिप्लोमा इंजीनियर लेटरल एंट्री के लिए इस बटन पर, और अगर आप डिप्लोमा फार्मेसी का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो उसको सिलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं डिप्लोमा फार्मेसी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर एलिजिबिलिटी लिख लिया गई है, आप इसको रीड कर लेना कि कौन कौन बंदा इसको अप्लाई कर सकता है। और यहाँ पर आनकर आपको क्वालिफाई एग्जाम बोर्ड यानी कि लास्ट बार आपने कहाँ से अपनी पढ़ाई पूरी की है वह सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर Haryana board of school education select कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर अपना रोल नंबर और नाम लिख देता हूँ। रोल नंबर और नाम लिखने के बाद यहाँ पर आपको यह बोर्ड आपने कौन से ईयर में पास किया था वह आपको यहाँ पर लिखना होगा। जैसे कि मैंने यहाँ अपनी प्लस टू क्लास 2016 में कंप्लीट की थी। यहाँ पर लिख देने के बाद आपको नीचे नीचे की तरफ कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना होगा। यह आपसे पूछेगा कि आपने जो डिटेल भरी है वह करेक्ट है, क्योंकि यह बाद में चेंज नहीं हो सकती। अगर आपने अपनी सभी डिटेल करेक्ट भरी है तो यहाँ पर ओके पर बटन पर क्लिक कर दोगे। उसके बाद आपके पास यहाँ पर कुछ ऐसा पेज ओपन आया होगा, आपने इसमें अपनी सभी सही सही डिटेल भरनी है। यहाँ पर आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है। चलिए मैं अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेता हूँ, तीन सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे। और उसके बाद आपने अपना जेंडर सेलेक्ट करना है कि आप मेल हो या फीमेल। चलिए मैं अपना जेंडर भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपसे पूछा गया है फादर या फिर हस्बैंड नेम। मैं अपने फादर का नाम यहाँ पर लिखूँगा। फादर नेम लिखने के बाद आप यहाँ पर अपना मदर का नेम, मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस लिख लिखेंगे। अगर आप व्हाट्सएप नंबर भी देना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर भी आप यहाँ पर लिख सकते हो। इन सबको फिल करने के बाद यहाँ पर आपको आपकी इनकम पूछी गई है, आपके पेरेंट्स की इनकम पूछी गई है कि वह उनकी एक साल की इनकम कितनी है। हमारी जो इनकम है वह पचास हज़ार से एक लाख के बीच है, तो मैं इसको सिलेक्ट करूँगा। और उसके बाद यहाँ पर आपका आपसे आधार नंबर मांगा गया है, यहाँ पर आधार नंबर लिख लेंगे। उसके बाद आपसे पूछा गया है कि क्या आप हरियाणा के निवासी हो, do you belong to Haryana resident, तो मैं यस कर दूंगा कि मैं हरियाणा से हूँ। और उसके बाद आपसे कैटेगरी पूछी गई है कि आप किस कैटेगरी में आते हो, एस सी, बी सी, जनरल, किस कास्ट में आते हो।
यह सिलेक्ट करने के बाद आपको अपनी सब कैटेगरी सिलेक्ट करनी होगी। सब कैटेगरी में आपको ओपन सेलेक्ट करना है। अगर आप एक्स सर्विसमैन या फ्रीडम फाइटर हो तो आप इनको भी सिलेक्ट कर सकते हो। ओपन सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछा गया है, आर you physically handicap, क्या आप विकलांग हो? अगर हो तो यस कर सकते हो, नहीं तो अदरवाइज इसको नो पर टिक करेंगे। उसके बाद अगर आप इनमें से किसी के लिए एलिजिबल हो तो उस पर टिक करेंगे। मैं इनमें से किसी चीज़ के भी लिए एलिजिबल नहीं हूँ तो मैं इसको ऐसे ही रहने दूँगा, खाली छोड़ दूँगा। और उसके बाद आपको एड्रेस यहाँ पर अपना फिल करना है कि आप ग्रामीण क्षेत्र से हो या शहरी क्षेत्र से, इस पर टिक मार्क करके अपना एड्रेस यहाँ पर फिल करना है। इसमें यहाँ पर अपना एड्रेस फिल कर लिया है। उसके बाद अपना ब्लॉक का नाम यहाँ पर लिखना है। चलिए मैं यहाँ पर अपने ब्लॉक का नाम लिख लेता हूँ। उसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना होगा। डिस्ट्रिक्ट मेरा यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट है। और इसके बाद आपने अपना पिन कोड यहाँ पर बताना होगा। ये सब भरने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपने अपने बोर्ड एग्जाम की डिटेल भरी हुई मिल जाएगी जो आपने पीछे भरी थी। हम इसको स्क्रॉल करके थोड़े नीचे आ जाएंगे और यहाँ पर आपने बताना है कि जो आपने लास्ट क्वालिफाई एग्ज़ाम है वह कहाँ से किया था, गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट, गवर्नमेंट एडेड, जो भी आपने जिस भी स्कूल से आपने किया था। मैंने गवर्नमेंट। यहाँ पर एक ऑप्शन यह भी है कि क्वालिफाइंग एग्ज़ाम, जब आप इसको सिलेक्ट करोगे तो आपसे यह पूछेगा कि अगर आपने अपनी दसवीं और बारहवीं रेगुलर से की है और नॉन मेडिकल से की है तो आपने ऑप्शन एक सिलेक्ट करना है। आप इनको रीड कर सकते हो और जिस भी ऑप्शन के लिए आप एलिजिबल होगे उसको आप सिलेक्ट कर ले। यहाँ पर लिखा है कि pass in regular ten plus two exam in science stream and pass in physics chemistry bio math. चलिए मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद अब नीचे की तरफ आता हूँ। Location of institute of your qualifying exam, जो आपने अपनी प्लस टू क्लास की थी वह रूरल एरिया में आती है या फिर अर्बन में आती है, उसको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। चलिए मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपने इस आईडी का पासवर्ड देना होगा, यहाँ पर पासवर्ड फिल करना होगा और दोबारा से दो बार अपने पासवर्ड यहाँ पर फिल करना है। नाम लिखने के बाद यहाँ पर आपसे सेंटर पूछा जाएगा कि आप किस कॉलेज के लिए, किस पॉलिटेक्निकल कॉलेज के लिए यहाँ पर अप्लाई कर रहे हो। यहाँ पर आपको हरियाणा की सभी पॉलिटेक्निकल की लिस्ट मिल जाएगी, जिसके लिए भी आप अप्लाई करना चाहते हो यहाँ पर उसको सिलेक्ट कर लेना।
जैसे कि मैं नीलोखेड़ी पॉलिटेक्निकल के लिए अप्लाई करना चाहता हूं तो इसको सिलेक्ट कर लूँगा और उसके बाद यहाँ पर आपने सिक्योरिटी कोड कैप्चा फिल करना है वी एन एट सिक्स जी और कैपिटल क्यू, और इसको फिल करने के बाद आपने सेव डिटेल वाले बटन पर क्लिक करना होगा। आपने एक बार अपनी सभी डिटेल चेक कर लेनी है और चेक करने के बाद ओके पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यह मुझको दोबारा से सिक्योरिटी कोड डालने को बोल रहा है, लेकिन उसके लिए मैंने पहले अपने यहाँ पर पासवर्ड भी दोबारा से डालना पड़ेगा। लीजिए, अब मैं यहाँ पर दोबारा से कैप्चा री एंटर कर देता हूँ, V T eight seven G capital W और सेव डिटेल पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपने यहाँ पर अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने होंगे, लेकिन उस फ़ोटो और सिग्नेचर के लिए आपको साइज़ जो रखना होगा वह तीस के बी से कम का साइज़ यहाँ पर रखना होगा। यहाँ पर मेंशन किया हुआ है जो आपने यहाँ पर पिक और साइन अपलोड करने हैं वह जेपीजी में करने होंगे और maximum size should be thirty K B. चलिए मैं यहाँ पर अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड कर लेता हूँ। चूज़ फाइल वाले बटन पर क्लिक करना होगा और उसके बाद आपने अपने इसमें से जो भी लेटेस्ट फ़ोटो है वह सिलेक्ट करनी होगी। ऐसे ही यहाँ पर आपने अपना सिग्नेचर सिलेक्ट करना होगा। चलिए मैं अपना सिग्नेचर भी सिलेक्ट कर लेता हूँ और सिग्नेचर सिलेक्ट करने के बाद आपको आपने सेव और अपडेट वाले बटन पर क्लिक करना होगा। सेव अपडेट करने के बाद आपकी पिक और सिग्नेचर दोनों आपकी प्रोफाइल में सेव हो जाएगी और यहाँ पर मैंने अपनी एप्लीकेशन फॉर्म देखने को मिल गया है। अगर आप आपने रजिस्ट्रेशन को अच्छे से देखना है कि इसमें कोई गलती नहीं है, अगर आपको कोई इसमें मिस्टेक लगती है तो आप नीचे आकर एडिट रजिस्ट्रेशन डिटेल वाले बटन पर क्लिक करके आप अपनी डिटेल को एडिट भी कर सकते हो। अगर आपने यह डिटेल करेक्ट भरी हुई है तो आप कंफर्म रजिस्ट्रेशन डिटेल के बटन पर क्लिक करके अपनी डिटेल कंफर्म कर सकते हो। उसके लिए आपने यहाँ पर कैप्चा पहले फिल करना होगा, Y P nine six capital Y capital Q. मैंने कैप्चा यहाँ पर फिल कर लिया है और कंफर्म रजिस्ट्रेशन डिटेल पर मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यह इसमें से कुछ भी चेंज नहीं होगा। चलिए कंफर्म रजिस्ट्रेशन डिटेल कर देते हैं।
जैसे ही मैं कंफर्म रजिस्ट्रेशन डिटेल करता हूँ, यहाँ पर एक मैसेज आ चुका है कि you have confirm your registration detail but marks detail are still pending to be complete on next page. Your application number is this. In future if you need change any detail contact HSTES on toll free number by referring your detail. मैं यहाँ पर इस एप्लीकेशन नंबर को नोट कर लेता हूँ और ओके वाले बटन पर क्लिक करके इसको नेक्स्ट स्टेप पर ले चलता हूँ। दोस्तों, जब आप नेक्स्ट स्टेप कर लेते हो तो उसके बाद आपसे यहाँ पर आपके मार्क्स पूछे जाएंगे। आपने बोर्ड में क्या मिला था, मार्क्स मिले थे या फिर ग्रेडिंग मिली थी। अगर आपको मार्क्स मिले हैं तो मार्क्स वाले बटन पर टिक करना होगा, ग्रेडिंग मिले तो ग्रेडिंग वाले पर टिक करना होगा। जैसे हमको प्लस टू क्लास में मार्क्स मिले थे तो मार्क्स वाले बटन पर टिक मार्क कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर मुझसे मेरे प्लस टू के मार्क्स पूछे जाएंगे और इसमें मैंने अपने मार्क्स अपने नंबर को फिल करना होगा। जो सबसे पहले होगा एग्रीगेटर मार्क्स, यहाँ पर मैंने अपने टोटल मार्क्स इसमें फिल करने होंगे। यहाँ पर जैसे कि मेरे को 400 नंबर मिले थे प्लस टू में और जो ये आए थे यह 500 में से थे। और उसके बाद मेरी यहाँ पर परसेंटेज भी लिखी आ चुकी है। उसके बाद मैंने अपने सब्जेक्ट में बताना होगा कि फिजिक्स में कितने मिले थे, केमिस्ट्री में कितने, मैथ में कितने और इंग्लिश में कितने मार्क्स मेरे को मिले थे। चलिए मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैं अपने मार्क्स यहाँ पर फिल कर देता हूँ। अपने नंबर भरने के बाद आपने अपने डीएमसी की पीडीएफ फाइल अपलोड करनी होगी। यहाँ पर चूज़ फाइल पर जाकर आप अपनी पीडीएफ फाइल सिलेक्ट कर सकते हो। अपनी पीडीएफ फाइल यहाँ पर अपलोड कर देता हूँ और उस फाइल को अपलोड हो जाने के बाद मैंने इस अपनी डिटेल सेव करनी होगी। देखिए मेरी यहाँ पर पीडीएफ फाइल अपलोड हो चुकी है और उसके बाद मैं इसको सेव कर देता हूँ। सेव कर देता हूँ पीडीएफ फाइल सक्सेसफुल अपलोड। मैंने फ़ीस कटवानी होगी, जो मेरी इसमें बैकवर्ड क्लास में फ़ीस है वह रजिस्ट्रेशन के लिए जो एप्लीकेशन की फ़ीस है वह दो सौ रुपये है और ऑनलाइन मोड से यह फ़ीस पे करनी होगी। आप फ़ीस पे करने से पहले एक बार दोबारा से इसको लॉगिन करके अपनी प्रोफाइल चेक कर लेनी होगी और यह हमारा लास्ट का स्टेप होगा। इसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। चलिए ऑनलाइन पेमेंट के पर क्लिक करके इसकी फ़ीस पे कर देते हैं।
पे यू पर क्लिक करना होगा आपने। पे यू पर क्लिक करने के बाद यह पर कुछ प्रोसेसिंग चलेगी और इसके बाद आपको ऑप्शन दिए जाएंगे कि आप अपनी फ़ीस किस प्रकार से पे करना चाहते हैं, क्रेडिट या डेबिट कार्ड से, ईएमआई से, नेट बैंकिंग से, वॉलेट से, किस प्रकार आप पेमेंट से, HDFC bank, PayZapp से, यूपीआई से, गूगल पे से, आप किसके ज़रिए यहाँ पर अपनी पेमेंट को पे करना चाहते हैं। जैसे कि आप अगर यूपीआई से करना चाहते हैं तो यूपीआई के ऑप्शन पर क्लिक करके गूगल पे, फ़ोनपे, भीम, पेटीएम, अमेजन पे या फिर किसी और यूपीआई आईडी से आप पे करना चाहते हो, यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर अपने आईडी को भर के वेरीफाई को करके उस पर प्रोसीड कर देंगे। आपकी जो दो सौ रुपये की फ़ीस है वह भी पे हो जाएगी। अपनी फ़ीस पे करने के बाद यहाँ से अपनी एप्लीकेशन डिटेल पर आकर अपनी एप्लीकेशन को प्रिंट कर लेना है और आगे फ्यूचर के लिए अपने पास इसको संभाल कर सुरक्षित रखना है। यहाँ से आप अपनी डिटेल भी चेक कर सकते हो। तो इस प्रकार से आप अपना डी फार्मा का फॉर्म भी भर सकते हो और अगर आप डिप्लोमा इंजीनियर का फॉर्म भरना चाहते हैं तो उसके लिए भी सेम प्रोसेस रहेगा। आज के इस वीडियो में हमने जाना कि डी फार्मा का रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है। तो इस वीडियो के लिए हमने बहुत ही मेहनत किया। आप इस वीडियो पर एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करना, आपके साथ शेयर भी ज़रूर कर देना। अगर आपने अभी तक यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी और कर लेना। तो, तो चलिए मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।